Hello everyone, this is C A Saurabh Singh Baghel and welcome back to my YouTube channel. दोस्तों, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं planning chapter number 4 business studies का नेक्स्ट पार्ट। इससे पहले के सभी वीडियोस आपको अपलोड किए जा चुके हैं। तो हम यहाँ पर देखेंगे objectives, लेकिन उससे पहले जो लोग चैनल पे पहली बार आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जिन लोगों ने और ये वीडियो आप अपने क्लासमेट्स के साथ जरूर शेयर करें। तो बात करते हैं objectives, ठीक है। हम इससे पहले standing plan and single use plan के बारे में पढ़ चुके हैं। तो व्हाट आर द objectives? देखो, ऑब्जेक्टिव का मतलब होता है मंजिल। ऑब्जेक्टिव का मतलब हिंदी में होता है उद्देश्य, लेकिन हम समझने के लिए समझेंगे मंजिल। मंजिल यानी डेस्टिनेशन, डेस्टिनेशन यानी where organisation want to reach, कहां हम पहुंचना चाहते हैं, क्या हम हासिल करना चाहते हैं, वो कहलाएगा ऑब्जेक्टिव। जैसे एक ऑर्गेनाइजेशन का ऑब्जेक्टिव हो सकता है कि हम अपने सेल्स को दो साल में बीस परसेंट बढ़ाना चाहते हैं। मान लीजिए एक टेलीफोन कंपनी है, उसका जियो है, उसका मान लीजिए ऑब्जेक्टिव हो सकता है कि हम अपने सब्सक्राइबर्स को दो साल में हम पच्चीस परसेंट बढ़ाना चाहते हैं। एक कंपनी हो सकती है, उसका यह कहना हो सकता है कि हम अपने प्रॉफिट्स को टेन परसेंट एक साल में बढ़ाना चाहते हैं। तो this can be objective of the organisation. तो objectives are the ends, ends यानी मंजिल, which management wants to achieve within a time, given time period. मतलब एक निश्चित समय होना चाहिए। ऑब्जेक्टिव ऐसा नहीं कि मतलब अचीव कर लेंगे जब होगा टाइम होगा तब, नहीं, एक सर्टेन टाइम पीरियड में आपको अचीव करना पड़ेगा। ऑर्गेनाइजेशनल objectives होंगे तो जनरली टॉप लेवल बनाएगा और डिपार्टमेंट के objective middle level management discuss करते हैं। Objectives should be expressed in specific terms. Specific terms यानी क्लियर बताया जाना चाहिए, क्वांटिटेटिव टर्म होना चाहिए, क्वांटिटेटिव नहीं। जैसे अगर मैं बोलूं कि ध्यान से सुनिएगा, मैं अच्छे परसेंटेज लाना चाहता हूं, तो अच्छे की डेफिनेशन तो कुछ भी नहीं है, लेकिन अगर मैं बोलूं कि मैं नाइंटी परसेंटेज लाना चाहता हूं तो ये क्वांटिटेटिव टर्म बता दिया, ये मैंने स्पेसिफाई कर दिया, तो objectives को भी स्पेसिफाई करना पड़ेगा। जैसे आपने बोला कि मैं अपने कस्टमर्स बढ़ाना चाहता हूं, कितना बढ़ाना चाहते हो, तो आप जब बोलेंगे तो वो objectives स्पेसिफाइड हो जाएंगे। जैसे मैं इंक्रीज करना चाहता हूं अपनी सेल ट्वेंटी परसेंट से इन टू ईयर्स, ठीक है, तो ये क्या है, क्वांटिटेटिव टर्म्स में है। उसके बाद अगर हम बात करें, आप इसको वीडियो पॉज करके नोट कर लेंगे। उसके लिए बात करते हैं strategy. अगला है strategy. देखो strategy क्या होता है, मान लीजिए आपको पता है कि बिजनेस एनवायरनमेंट चेंज होता है, आपने पढ़ा है political, economical, social, technical and legal. Business environment is frequently changing, बदलता रहता है, कीप्स ऑन चेंजिंग, परिवर्तित होता रहता है लगातार, क्योंकि डायनामिक है। तो भैया बिजनेस एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग हमें अपने आप को चेंज करना पड़ेगा, जिससे हम अपने ऑर्गेनाइजेशनल objectives को अचीव कर सकें। जैसे मान लीजिए कि जियो आया, अब जियो मार्केट में आया जब, तो जियो ने फ्री में सर्विसेज देना शुरू कर दी। तो भैया जो लोग पहले डेटा चार्ज कर रहे थे उनके लिए बड़ी मुश्किल हो गई। तो उन्होंने क्या किया, जियो के इस प्लान को काउंटर करने के लिए, काउंटर करने के लिए नई policy, नई strategy बनाई। तो strategy is a comprehensive plan, comprehensive यानी विस्तार में बनाया गया प्लान है, in response to changes in the business environment. Business environment में जो चेंज हुए हैं उसके अकॉर्डिंग बनाया गया एक रिस्पॉन्स है क्या strategy to achieve organisational objective. देखो, या तो आप Business एनवायरनमेंट चेंज हो रहा है तो आप फेल हाथ पे हाथ रख के बैठे रहें, या फिर strategy बनाएं जिससे उसको आप रिस्पॉन्ड कर सकें। It is the game plan of the management. ये मैनेजमेंट का गेम प्लान होता है कि कैसे हम बदले हुए एनवायरनमेंट में अपने ऑर्गेनाइजेशनल objectives को अचीव करेंगे। Strategy is formulated to change, meet changes taking place in the business environment. Business environment में जो चेंजेस हो रहे हैं उनको पूरा करने के लिए ये स्ट्रेटजीज बनाई जाती हैं। तो ये रहा strategy की बात। अब strategy जैसे मान लीजिए मैंने आपको बताया जियो ने किया, अब मान लीजिए कोका कोला और पेप्सी, कोका कोला और पेप्सी क्या है, आपस में सब्स्टिट्यूट्स हैं, बड़े तगड़े कॉम्पिटिटर हैं। तो अगर कोका कोला अपना रेट कम करता है तो पेप्सी को भी काउंटर strategy बनानी पड़ेगी। इसी जैसे जियो, जियो अगर अपने रेट्स कम करता है तो एयरटेल को भी क्या करना पड़ेगा, काउंटर strategy बनानी पड़ेगी। तो ये है strategy, ठीक है। उसके बाद अगले पॉइंट्स पे आते हैं, policies. देखो, policies are the general statement that guide thinking और channelise energy towards a particular direction. देखो, policies are general guidelines for the management. जैसे मान लीजिए एक ऑर्गेनाइजेशन की policy हो सकती है कि वो लेस देन 18 इयर्स, 18 साल से कम will not be employed, मतलब 18 साल से कम वर्ष के लोगों को एम्प्लॉयड नहीं किया जाएगा, नौकरी पे नहीं रखा जाएगा। या फिर policy हो सकती है कि company will not pay 1 lakh और मोर अदर देन चेक, मतलब कंपनी 1 लाख या 1 लाख से जब भी ज्यादा पेमेंट करेगी तो वो चेक के अलावा, मतलब चेक के अलावा कैश में पेमेंट नहीं करेगी। तो ये कंपनी की policy हो सकती है, ठीक है। तो इसी तरह की और कंपनी की क्या policy हो सकती है, कंपनी ये भी कह सकती है कि हम स्वदेशी गुड्स का, स्वदेशी रॉ मटेरियल का इस्तेमाल करेंगे जब भी प्रोडक्शन में करेंगे। तो ये सारी चीजें कहां पर आएंगी, policies में आएंगी। तो policies जनरल स्टेटमेंट्स हैं। अब जनरल स्टेटमेंट मतलब आप के लिए बहुत रिजिडिटी नहीं है इसमें, आपको ये फॉलो करना चाहिए। उसके अलावा procedures की बात करें तो procedures, a procedure is a chronological sequence. Chronological का मतलब होता है स्टेप वाइज, ठीक है।
Of various steps to be taken in order to perform an activity in efficient manner. किसी भी काम को करने के लिए जो स्टेप वाइज स्टेप्स लिए जाते हैं उनको कहला कहा जाता है प्रोसीजर। जैसे आप मान लीजिए किसी कंपनी में आप क्या कर रहे हैं, ऑर्डर देना है आपको, ठीक है ना, आप किसी कंपनी से गुड्स परचेस करना चाहते हैं, तो गुड्स परचेस करना चाहते हैं तो सबसे पहले क्या करेंगे आप, इंक्वायरी करेंगे, फिर कोटेशन मंगाएंगे, फिर कोटेशन को कंपेयर करेंगे, फिर ऑर्डर देंगे, उसके बाद गुड्स की डिलीवरी होगी, फिर इंस्पेक्शन होगा और फिर पेमेंट किया जाएगा। तो पहले ऐसे स्टेप बढ़ेगा, इंक्वायरी, कोटेशन, कंपैरिजन करेंगे, ऑर्डर देंगे, डिलीवरी आएगी, फिर उसके बाद इंस्पेक्शन होगा एंड पेमेंट। मतलब ये आपस में इसी सीक्वेंस में चलेगा। पहले ऐसा नहीं हो सकता पहले ऑर्डर दे दें फिर कोटेशन मंगा लें, या पहले डिलीवरी ले लें फिर कोटेशन मंगाएं, ऐसा पॉसिबल नहीं होगा। तो ये क्या है, प्रोसीजर। इसी तरीके से किसी को कंपनी में रिक्रूट करना है, मतलब नई कंपनी में एम्प्लॉय लाना है, तो पहले क्या होगा, एडवर्टीजमेंट दिया जाएगा, फिर उसका टेस्ट लिया जाएगा, फिर इंटरव्यू होगा, फिर ट्रेनिंग होगी, फिर होगा। कभी ऐसा नहीं होगा कि पहले ट्रेनिंग होगी फिर इंटरव्यू लेंगे, ठीक है। तो ये प्रोसीजर होगा। तो क्रोनोलॉजिकल सीक्वेंस मतलब एक क्रम में। उसके बाद methods की बात करते हैं। मेथड क्या है? Method is a prescribed process in which a particular operation और एन एक्टिविटी इज परफॉर्म्ड। देखो प्रोसीजर एंड प्रोसीजर और मेथड की बात करें तो प्रोसीजर जैसे मान लीजिए, अब देखो यहां पर क्या है, method is a prescribed process in which a particular operation, मतलब कोई एक एक्टिविटी परफॉर्म की जाएगी। जैसे इस प्रोसीजर में देखें आप, सात activity, inquiry, quotation, comparison, order, delivery, inspection, payment, ये सात एक्टिविटीज परफॉर्म की जा रही हैं। तो मेथड में किसी एक एक्टिविटी को किस तरीके से परफॉर्म करना है वो बताया जाएगा। जैसे अब इंक्वायरी कैसे करना है, तो इंक्वायरी, ठीक है ना, इंक्वायरी के लिए क्या हमें वहां पर प्रेजेंट होना है, मतलब जाके फिजिकली चेक करना है चीजों को, इंक्वायरी करना है, या फिर टेलीफोनिक कम्युनिकेशन से इंक्वायरी कर लेना है। इंस्पेक्शन, अब देखो इन पेमेंट के लिए हमारी मेथड हो सकती है, क्या कैश पेमेंट करेंगे या चेक पेमेंट करेंगे, तो ये सारी चीजें methods में आएंगी। अब जैसे मेथड फॉर डेप्रिसिएशन आपने इलेवेंथ में पढ़ा होगा, straight line method and WDV method, written down value, और method of valuation of stock, FIFO LIFO, इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, किसी एक पर्टिकुलर एक्टिविटी को किस तरीके से परफॉर्म करना है वो मेथड में बताया जाता है।
अब हम बात करेंगे rules की। देखो rules are specific statements. Policy में ध्यान देना, policy क्या था? जनरल स्टेटमेंट था, जनरल स्टेटमेंट। एंड rules क्या है? स्पेसिफिक हैं। स्पेसिफिक मतलब क्या करना है, rules में बताया जाता है एग्जैक्टली क्या करना है। Rules रिजिड होते हैं, रिजिड मतलब you have to follow the rules without applying your brains. अपने दिमाग को मत लगाओ और जो नियम में लिखा है उसे फॉलो करो। policy में आप अपना दिमाग लगा सकते हैं, डिस्क्रिशन के लिए जगह होती है policy में, rules में आप अपना दिमाग नहीं लगा सकते। स्ट्रिक्ट कंप्लायंस होता है किसका? Rules का। और अगर आपने नियम तोड़ा तो आप क्या होगा? पेनाल्टीज स्पेसिफाइड, मतलब नियम तोड़ने पर आपको दंड मिलेगा, पेनाल्टी मिलेगी। मतलब आप समझ लें, whether you like it whether you dislike it, you have to follow the rules. चाहे पसंद हो चाहे ना पसंद हो, तुमको रूल को फॉलो करना पड़ेगा। जैसे इस no smoking in factory premises, जैसे आपको क्या करना है, स्मोक नहीं करना है फैक्ट्री प्रीमाइसेस में, ये रूल है, नियम बना दिए ना। आपको स्मोकिंग भले ही कितना पसंद है फिर भी आप फैक्ट्री में नहीं कर सकते। तो ध्यान रखना, policies होती हैं जनरल स्टेटमेंट, rules होते हैं स्पेसिफिक स्टेटमेंट। policy में आप अपना दिमाग लगा सकते हैं, you can use your discretion, whereas in rules you can not use your discretion. उसके अलावा अगर नियम तोड़े, rules तोड़े तो सजा मिलेगी, policy के तोड़ने पर सजा का प्रावधान नहीं होता है। तो ये डिफरेंस रहा rules एंड policies में। अब आगे आते हैं, अब बात करते हैं budget की। What is budget? देखो budget क्या होता है, budget is a expected result, budget is a expected result presented in numerical terms. देखो budget हमेशा फ्यूचर के लिए बनाया जाता है, तो इसलिए क्या होता है, ये एक्सपेक्टेड होता है। फ्यूचर में चीजें क्या होती हैं, एक्सपेक्टेड। जैसे मान लीजिए हमने प्रोडक्शन करना है तो हम एक्सपेक्ट करेंगे कि ये प्रोडक्शन budget है, तो प्रोडक्शन budget के लिए हम क्या करेंगे, बनाएंगे कि भैया कितना हम इस साल प्रोडक्शन करेंगे, तो एस्टिमेट बनाएंगे। उसके अलावा कैश budget, कितना कैश खर्च होगा और कितना कैश आएगा, इसका budget बनाना। तो ये क्या है, budget. Budget में क्या किया जाता है, अनुमान लगाया जाता है कि फ्यूचर में किस तरीके का रिजल्ट आएगा। उसके बाद क्या है, programme. Programme क्या है, programme is a combination of objectives, policies, procedures, rules, task and other elements which are designed to get a systematic working in the organisation. देखो भैया सारा कुछ बना लिया तो सभी का एक कॉम्बिनेशन होगा programme, सभी का एक कॉम्बिनेशन होगा programme, और जिससे कि उस ऑर्गेनाइजेशन की वर्किंग ठीक से चल सके। जैसे प्रोडक्शन programme, हमें प्रोडक्शन किस तरीके से करना है, objectives को ध्यान में रख के, rules को ध्यान में रख के, procedures को ध्यान में रख के, policies को ध्यान में रख के, ये क्या कहलाएगा, इसके लिए प्रोडक्शन programme. ट्रेनिंग programme, सारी चीजों को ध्यान में रख के ट्रेनिंग किस तरीके से देंगे, training programme. Sales promotion programme, भैया कंस्ट्रक्शन programme, हम एक फैक्ट्री बना रहे हैं, उसका कंस्ट्रक्शन कैसे करना है, ये क्या कहलाएगा? कंस्ट्रक्शन programme. सो ये था टोटल आपका objectives, strategies, policies, rules, procedures, method, budget and programme. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें और अपने कमेंट करके आप फीडबैक दे सकते हैं। Thank you very much.